नमस्कार, आप देख रहे हैं संगम टीवी, मैं हूं आपके साथ ajay prajapati. जैसा कि देखा जा रहा है, सुमेरपुर नगर पंचायत में 40 प्रत्याशियों के द्वारा नगर पंचायत अध्यक्ष बनने का दावा किया जाता है और लगातार आशीर्वाद मिलने की बात कही जाती है। अब देखने वाली बात यह होगी कि यहाँ पर जो है जनता किसे आशीर्वाद देती है और किसे अध्यक्ष सीट पर जो है काबिज करती है। जैसा कि आप देखेंगे, यहाँ पर जनसंपर्क के दौरान हमें एक प्रत्याशी मिले हुए हैं, केसरी लाल वर्मा के नाम से जाने जाते हैं और इससे पहले भी ये कई बार चुनावी दावे किए हैं और जो जनता का आशीर्वाद मिला है किस तरीके का मिलता रहा, इनसे बातचीत करेंगे। इस बार क्या मुद्दे हैं, किन मुद्दों को लेकर के चुनावी मैदान पे आए हुए हैं। जी, क्या मुद्दे हैं आपके इस मैदान पे आने के?
हमारा मुख्य उद्देश्य है कि यहाँ पर जो पतले के जीएस लैंड की ज़मीन पहला और एक चकबंदी की प्रक्रिया जो लंबे अंतराल से 40 वर्ष 45 वर्ष से नहीं हो रही, बार बार उसको रोक दिया जाता है, स्टे करा दिया जाता है। तो इसका मुख्य उद्देश्य है मेरा करने का, और मैं पहले से भी इस पर लगा हूँ, इसलिए लगातार मैं चुनाव लड़ता चला रहा हूँ। लोगों को स्नेह भी मिल रहा है। मैं सेकंड पोल तक पहुँच गया।
कितनी बार आप चुनाव लड़ चुके हैं? पिछली बार कैसा आपको सहयोग मिला था, जनता का कैसा आशीर्वाद?
पिछली बार मुझे सहयोग अच्छा सा मिला था और एक दल से मुझे टिकट भी मिला था, उसका टिकट भी काट दिया गया था, तो मेरे लोग थोड़े होपलेस हो गए थे। किंतु जिस कैटेगरी से चुनाव लड़ना चाहिए तो नहीं मिला, वोट मिला था किंतु ज़्यादा वोट नहीं आ पाया था, तो कट गया था। और मैं इस बार इस प्रयास में लगा हूँ कि मेरे लास्ट चुनाव है और मैं अपने अथक प्रयास के माध्यम से आम जनमानस को जो स्नेह मिल रहा है, तो मैं आगे जो यहाँ विकास कराने की स्थिति सुमेरपुर की है और जो लोगों का अतिक्रमण है तो उसे मुझे हर हालत में छुटकारा दिलाना है। लोगों के विकास के लिए पानी की व्यवस्था और आपके सड़कों की व्यवस्था, नई जो बस्तियां बन गई हैं जहां पर निकासी नहीं है, तो ये सारी व्यवस्था मुझे देखना है।
जैसे बात करें, ये नगर निकाय चुनाव छोटा चुनाव होता है और कहीं ना कहीं इसमें जो जाति समीकरण देखा जाता है अधिकांश, तो आपके समाज से ही कई प्रत्याशी जो है दावा करते हैं, लगातार जो है मैदान पे आए हुए हैं और जनसंपर्क करते देखे जा रहे हैं। उनका दावा है कि उन्हें जो भरपूर आशीर्वाद जनता का मिल रहा है। आप कैसे उनके बीच में जो फाइट कर पाएंगे?
भाई, मुकाबला इस बात का है कि अभी नए प्रत्याशी और मैदान में आ गए हैं यहाँ पर, और इस सामान्य कैटेगरी की सीट है, ये अनारक्षित सीट है सुमेरपुर नगर पंचायत की, और सभी बिरादरी के लोग, एससी तो ऑलरेडी है ही है, इसके अलावा पता कि ब्राह्मण भी प्रत्याशी हैं 4-4, ठाकुर प्रत्याशी हैं, इसके अलावा वैश्य समाज से 4-5 प्रत्याशी हैं। तो वोट का डिवाइडेशन तो होना है, उसमें SC भी उसी कैटेगरी में आते हैं, तो किसी को कम किसी को ज़्यादा, तो जो इसने जनता का दे देंगे उसको ज़्यादा वोट मिल जाएगा और किसी को कम मिल सकता है। तो ये प्रक्रिया चल रही है, जिसका स्नेह है और जानता है, समझता है, मानते हैं लोग बाग, तो उसका स्नेह ज़्यादा मिल सकता है।
तो क्या माने जैसे कि पिछली बार आपको जो आशीर्वाद मिला था जनता का, क्या उससे ज्यादा इस बार जो आशीर्वाद मिलने वाला है?
हाँ जी हाँ, मिलने वाला है, क्योंकि पिछली बार मेरे साथ जो अनहोनी हो गई थी, तो इस बार लोगों का काफ़ी अच्छा स्नेह मुझे प्राप्त हो रहा है और वो लोग चाहते हैं कि एक बार पता लगे आप जैसा व्यक्ति, एजुकेटेड व्यक्ति, जिसने बड़ी इसे डिग्री ले रखी है, जो यहाँ पर आम लोग उसे पसंद नहीं करना चाहते, तो वो चाहते हैं कि न्याय की स्थिति उत्पन्न हो और हमें अच्छा सा विकास और न्याय मिल सके। ये उनकी उम्मीदें हैं जिनमें हमें खरा उतरना है और वो स्नेह मुझे मिला।
चलिए देखा, ये थे केसरी बाबू जी के नाम से इन्हें कस्बे के लोग जानते हैं। और मजे की बात यह है कि इन्हें चुनाव चिन्ह भी बजरंगबली का गधा मिला है। ये बजरंगबली के गधा लेकर के ये जो है चुनावी मैदान पे आए हुए हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि सुमेरपुर की जनता इन्हें किस प्रकार का आशीर्वाद देती है। अगर आशीर्वाद देती है तो ये सुमेरपुर की जो जनता का जो विश्वास है, क्या उस पर जो है खरा उतर पाएंगे, नहीं उतर पाएंगे? कुछ लोग हैं हमारे इनके साथ में, जो हम उनसे भी बातचीत करने का प्रयास करेंगे। जैसे कि ये भैया हैं, इनसे बातचीत करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम श्याम बाबू है और मैं केसरी बाबू का सहयोगी हूँ। और ये खुददार नेता हैं, इन्होंने बहुत संघर्ष किया है, 30 सालों तक इन्होंने संघर्ष किया है और दलित समाज से नेता हैं। दलित समाज को उठाने के लिए, दलित समाज को आगे बढ़ने के लिए, दलित समाज बहुत शोषित है, दबी हुई है, भरुआ सुमेरपुर कुचली हुई है, दलित समाज का वोट बैंक बहुत ज़्यादा है, लेकिन दलित समाज बहुत बैकफुट पे आ रही है। इतने सालों से, 30 सालों से आरक्षित सीट आई, दलित समाज की सीट लाई गई, लेकिन फिर भी ज़्यादा से ज़्यादा वोट बैंक होने के बावजूद भी दलित समाज कभी चेयरमैन नहीं बन सका। और दलित समाज के संघर्षशील नेता हैं, उन्होंने बहुत कोशिश की, बहुत कोशिश की, जीत के करीब पहुंचते पहुंचते लौट आए। और इनको इसलिए चेयरमैन नहीं लोग पसंद करना चाहते हैं, जो कुछ ऐसे भरुआ सुमेरपुर के अंदर कुछ ऐसे समीकरण हैं जो कुछ चीज़ें अंडरग्राउंड दबी हुई हैं और वो दबी हुई चीज़ें ओपन करना चाहते हैं ये केसरी लाल वर्मा और बजरंगबली, वो दबी हुई चीज़ों को भरुआ सुमेरपुर के अंदर वापस लाना चाहते हैं। यहाँ चकबंदी हुई नहीं, बहुत सारी ज़मीनें, बहुत सारी चीज़ें अंडरग्राउंड है, तो भरुआ सुमेरपुर को साफ सुथरा पारदर्शिता ट्रांसपेरेंसी लाना चाहते हैं और बहुत अच्छा विकास और बहुत अच्छा भरुआ सुमेरपुर का गार्डन हो, बच्चों के लिए अच्छे विद्यालय हो, बच्चों के लिए गार्डन हो। और यहाँ पे सुमेरपुर के अंदर जो MBBS doctor हों और अच्छा इलाज मिले, अच्छा जनता का सहयोग हो। और जनता इलाज के लिए भटकती है, जनता को अच्छे डॉक्टर नहीं मिलते हैं, तो सारी चीज़ें जनता को हर तरह से आगे बढ़ाने के लिए और उनको उत्साहपूर्वक संघर्ष के साथ उनका सारा कुछ करने के लिए तैयार है।
यानी कि ये कहें कि तमाम जो है मुद्दे लेकर के आए हुए हैं। जैसा कि देखा जाता है जो दलितों की पार्टी कहलाती है और दलितों की मसीहा जो मायावती रहती हैं, तो उनका जो है बड़ा एक सहयोग देखा जा रहा है, लेकिन आपको उस पार्टी से टिकट नहीं मिला, तो क्या माने कि जो है आपके समुदाय के लोग जो है उस पार्टी का सहयोग करेंगे या फिर खुलकर समर्थन आपका करेंगे?
पार्टी के बात ये रही है, बहन जी ने पार्टी के मुताबिक काम किया, किंतु सामान्य सीट में ऐसे अदर लोगों को जो पुराने से पुराने कार्यकर्ता रहे, जिन्होंने 30 साल 35 साल की ज़िंदगी मिशन के हवाले कर दिया मानवर कांशीराम साहब के साथ में रहकर के, किंतु अब यहाँ पर कुछ ऐसे लोग हैं चाटुकार, जिनकी वजह से कुछ मूल्यांकन उसका लगा करके और पदरे के टिकट लेने का काम करते हैं। इससे असंतुष्ट होकर के जितना भी समाज है ऐसे लोगों को वोट नहीं देना चाहता, क्योंकि कार्यकर्ता रात दिन मेहनत करके इस मिशन के साथ में बहुजन समाज पार्टी के बहुत आगे बढ़ाने का काम किया है। इसलिए पता है ऐसे लोगों से नकारात्मक दृष्टिकोण में वोट फॉलो नहीं करना चाहता। वो भले चार्जेस को दे, थोड़ा बहुत तो हो सकता है, किंतु जिस प्रकार से पिछले इलेक्शन में 2017 के इलेक्शन में एक पंडित जी को, श्यामू महाराज को टिकट दिया गया था, उसमें श्यामू महाराज ने कुछ ज़्यादा से ज़्यादा 400 वोट मिल पाए थे और धराशायी हो गए।
यानी कि ये कहें साफ तौर पर जो है यहाँ जनता जो है स्पष्ट कर देगी कि इस बार व्यक्तिगत तरीके से जो है मतदान होने वाला है, यानी कि पार्टी प्रतिशत कुछ नहीं यहाँ पर जो देखा जाएगा, पार्टी के हिसाब से मतदान नहीं होने वाला।
यस, पार्टी के हिसाब से मतदान नहीं होने वाला है। और यहाँ की जनता मठाधीशों से बहुत दूर रह करके अपने स्वच्छंद विचारधारा से मतदान करना चाहती है, वो निर्दलीय प्रत्याशी।
जी जी जी।
हाँ, कुछ पॉइंट देखो हमने अधूरे रह गए, वो पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ। भरुआ सुमेरपुर एक इंडस्ट्रियल एरिया है। इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर जितना मजदूर वर्ग है वो काम करता है, उनका जो मिनिमम वेजेस एक्ट के मुताबिक जो उनका न्यूनतम वेतन है वो इंडस्ट्रियल एरिया में नहीं दिया जाता है। गवर्नमेंट उसका अप्रूवल निकालती है, सर्कुलर निकालती है, लेकिन सर्कुलर के मुताबिक किसी भी मजदूर को हमने इसका इन्वेस्टिगेशन किया है, घर घर जाके जांच पड़ताल किया है, एक एक मजदूरों को जाके पूछा है, उन्होंने ये कहा है कि भाई उनको वेतन 8,000 10,000 के नीचे वेतन नहीं मिलता है। गवर्नमेंट का सर्कुलर अलग है, लेकिन गरीब मजदूरों को वेतन नहीं मिलता। हम इंडस्ट्रियल एरिया में जो मजदूर शोषण हो रहे हैं, जो ये मजदूर बस्ती है, दलितों का इलाका है, 65% दलित है और ज़्यादा से ज़्यादा दलित यहाँ काम करते हैं।
इसलिए उनका शोषण हो रहा है और उनको न्यूनतम आयोग के मुताबिक, न्यूनतम वेतन के मुताबिक उनको पेमेंट नहीं मिल रहा है। यह ऐसा यहाँ के दलित लगता कर्मचारियों लोगों का कहना। तो हमारा ये उद्देश्य है कि माननीय केसरी लाल वर्मा उर्फ बजरंगबली अगर गदा चुनाव चिन्ह के साथ अगर जीत हासिल करते हैं तो हम जनता का इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट में पूरा उनका वेतन के मुताबिक उनको पेमेंट मिलेगा और सारी जो प्रथाएं हैं पुरानी इसको ख़त्म करके एक नया युग तैयार।
यानी कि ये कहें कि जो जियो है मजदूरों का, उस जियो के आधार पर ये जो है काम करने की बात जो है कह रहे हैं। और इसी तरीके से जो है नगर विकास के भी तमाम जो है दावे हैं इनके। अब देखने वाली बात होगी जनता किस प्रकार से इन्हें आशीर्वाद देती है और ये जनता की बातों पर, जनता के विश्वास पर किस तरीके से खरा उतर पाएंगे। मैं ajay prajapati, sangam tv, hamirpur.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें इंस्टा, ट्विटर और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं।